दोस्तों, बेल्ट फोर्सेज हमेशा अपनी ड्यूटी के लिए कर्तव्यबद्ध होती है और जिस जगह पे आज हम खड़े हैं, आप सोच रहे होंगे कि जंगल में हम क्यों आए। यहाँ पे एक छोटा सा जो है नाड़ी है, पास में महादेव जी का मंदिर है और उसके पास में ही बरगद का बहुत बड़ा पेड़ है। इस पेड़ की अहमियत जिस व्यक्ति ने समझी थी वो व्यक्ति तो आज संसार में नहीं रहा। उसके हाथों द्वारा यहाँ पे ऐसा ही एक जंगल बनाने का प्रयास किया गया जिसमें हम ले जाएंगे और गांव के बहुत सारे युवा हैं उनसे बात करवाएंगे। वो एक घटना घटित हुई जिसके अंदर लगभग पांच जो पुलिसकर्मी घटना के अंदर घटित होते ही शहीद हो गए थे और बताया जा रहा है कि छठा जो घायल था वो भी जो है अब इस संसार में नहीं रहा। लेकिन जिस आदमी ने इस गांव के अंदर सेवा दी, हम इस गांव से होकर निकल रहे थे तो इन लोगों ने बोला कि आज हमारे गांव का एक युवा जो है शहीद हो गया और उसके हाथों द्वारा लगाए हुए पेड़ जो हैं आज हमें प्रेरणा देते हैं कि वो इस गांव के लिए कितने कर्तव्यबद्ध थे। अपनी ड्यूटी के साथ साथ जब भी गांव में आते थे तो इन पेड़ों को लगाया, उसके बाद में इनकी सेवा करना। और आज भी जो है ये रास्ता बोर के जो साफ किया हुआ है, बताया जा रहा है कि आज से दस दिन पहले वो आए थे, यहाँ से मंदिर से होके कोई आदमी यहाँ इन हरे भरे पेड़ों के बीच में घूमने जाता था तो उनको कोई कांटे वगैरह नहीं चुभे, कंटीली झाड़ियाँ हैं साइड में, तो पेड़ पौधों की जो है साफ सफाई भी करके गए वो अपनी ड्यूटी पे होते हुए। तो हम इन युवाओं से बात करेंगे कि जो इनके गांव के आज युवा शहीद हुए हैं उनका क्या नाम है और उनका व्यक्तित्व कैसा रहा गांव के बीच में। नमस्कार जी।
नमस्कार सर।
का नाम है आपको?
हमारा नाम जितेंद्र सिंह है सर।
जितेंद्र सिंह जी, आ, आज जगह पे police वाला शहीद हुआ में आपके गांव का का नाम?
हमारे गांव का कुंभाराम जी है सर।
हाँ।
बहुत अच्छा आदमी हो।
हाँ।
हमारे समाज सेवा वास्ते और जो भी हो पेड़ पेड़ पौधा लागोड़ा है आगे लारे जो भी है आपने बताऊँ बाड़ी में ये सब कार्य है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने आज पाँच साल पहला कोरोना टाइम थोड़ो पहला और सब प्रयत्न और मेहनत है वो कुंभाराम जी रहे।
हम्म। हम्म। ए आज की ए पेड़ ए हाँ।
ये जो पेड़ पौधा है ये भी उन हाथ में लागोड़ा पूरा पूरा।
हम्म।
मतलब कुंभाराम जी का सौ प्रतिशत था ना ड्यूटी से घर आते ही उन्होंने पहले वो मंदिर मंदिर के बाद इन पेड़ पौधों की देखभाल के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो ये आप यहाँ पौधे देख रहे इतने इतने उस तरफ भी है और उनका बहुत अच्छा सहयोग रहा और आज उनके जाने पे हमें बहुत पीड़ा हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम भगवान से प्रार्थना करेंगे।
दोस्तों, दुनिया के अंदर आना जाना हमेशा बना रहता है, लेकिन कुछ काम ऐसा कर जाओ जिसको दुनिया देख के याद करे। जब इन्होंने चर्चा की कि उन्होंने अपने हाथ से यहाँ पे पेड़ पौधे लगाए थे, <coughs> यहाँ मैं आपको बताऊँ तो ये देख सकते हो हरी भरी जो है टाली जिसको बोलते हैं शीशम, उसके पेड़ हैं, पीपल के पेड़ हैं और भी बहुत सारे अलग अलग तरह तरह के पेड़ हैं, फलदार भी हैं, छायादार भी हैं। वो पेड़ लगा के उन्होंने अपना एक नाम जो है वो कहीं ना कहीं कमाया है।
ये देख सकते हैं यहाँ पे हालांकि पानी की व्यवस्था नहीं, पानी वगैरह कैसे क्या करते थे आप लोग? पानी तो दूर है, नीचे भी है।
पानी दूर है, कम है।
हम्म,
पानी के टैंकर की व्यवस्था की रखी थी थोड़ी, और वहाँ पे एक टाँका बना हुआ है जो सार्वजनिक गांव का नल है, वहाँ से मोटर लगा के और पूरा जो ये देखभाल है ना उनके हाथों से ही हुआ है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म,
सबसे पहले वही आगे आए, उन्होंने ये पेड़ पौधे हैं वो सब लगाए।
हम्म,
ये पाल तोड़े ऐसे दी राउंडिंग में, तो उन्होंने प्लान किया जैसे भी और लगभग उनका सौ प्रतिशत
अच्छा, उसको प्लान किया। हम्म, क्या प्लान था उनका, कभी चर्चा करते थे वो?
वो चर्चा में सबसे ज़्यादा यही कहते थे युवाओं को आगे बढ़ाना, प्रकृति को बचाना।
हम्म, हम्म,
जैसे अपने यहाँ पे पहले कम थे और फिर उन्होंने ये पेड़ पौधे पौधे लगा दिए।
हम्म, हम्म,
ये बरगद का पेड़ है ना, ये बड़ला, इसको देख उन्होंने ये पूरा प्रयत्न किया है।
हम्म, हम्म,
उनके ही हाथ से ये मैदान है ना, इसका भी शायद उन इस पे उनका थोड़ा सहयोग है।
हम्म, हम्म।
और उन्होंने हमेशा युवाओं को आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा की है।
कितने साल सर्विस हो गई थी उनकी लगभग?
उनकी सर्विस आठ दस साल हो गई सर।
आठ दस साल हो गए।
दस साल से वो अपने पहले इधर थे खींवसर, अभी खींवसर में थे, मोदी जी की रैली में जा रहे थे, नागौर थे कल, और परसों अपने आज है वो झुंझुनू में, तो तड़के वो पाँच बजे ट्रक खड़ा था, उसमें गाड़ी घुस गई।
हम्म, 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 हम्म,
और ये जो पेड़ पौधों की आज उनकी याद ये पेड़ पौधे देख के हमें आएगी, हमेशा वो हमारे दिलों में ही है और दिल में बसे रहेंगे।
हम्म। बच्चे कितने हैं उनके?
उनके बच्चे दो हैं, छोटे बच्चे।
दो हैं, छोटे बच्चे हैं। हम्म, कितने भाई थे वो?
वो दो भाई है, उसका छोटा भाई है जो भारतीय सेना में फ़िलहाल जैसलमेर।
तो दोस्तों देख सकते हैं किस प्रकार जो है अपनी नौकरी लगने के बाद में जब भी गांव के अंदर आते थे वो कुंभाराम जी के हाथ और इनके जो है इनके मित्र सखा थे उनके हाथों से लगे हुए पेड़ कहीं ना कहीं इन युवाओं को जीवन पर्यंत उन कुंभाराम जी को जो है उनका व्यक्तित्व इस गांव के लिए समर्पित था वो याद रहेगा। जीवन के अंदर कुछ काम ऐसा कर जाओ जो लोगों के लिए प्रेरणा बन जाए। कुंभाराम जी भले ही इस संसार में नहीं रहे, वो अपनी ड्यूटी का करते हुए निर्वहन करते हुए जो है रोड एक्सीडेंट के अंदर शहीद हो गए, पुलिस ड्यूटी पे थे, लेकिन उनके द्वारा किया गया काम आज भी युवाओं को याद आता है। आप लोगों का इस प्रकार के युवाओं के बारे में क्या कहना, कमेंट जरूर करें। मैं आपका भोज भाई फिर आ जाऊँगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।